आज हम सीखेंगे subtraction of mixed fraction मिस्रिबिन को गटाना सबसे पहले में एक एक्जाम्पिल देखते हैं 5-3, 3-5, 4 इसको हम पहले basic method से करके दिखाते हैं आपको basic method से पहले कैसे होता था तो basic method हमारे क्या था? अगर 5-3, 3-5 को गटाना है 4-4 का LCM लेते हैं फिर बन 4-4, 5-4-20, 4-4, 15 20 में से 15 दे 5-4 तो जो हमारा answer आता था बन 1-4 अब हम इसको solve करने के लिए एक trick का use करेंगे जिससे कि हम बहुत जल्दी solution ला सकते हैं तो हम आए एक trick देखते हैं यहाँ पर trick जैसे मैं यही कुष्ण लेता हूँ 5-3, 3-4 तो इस कुष्ण में हमें यह करना है यहाँ पर माइनस के बाद यह जो नमबर रहेगा इससे प्लस 1 कितना हो गया? 4 हो गया 5 मैं से 4 को माइनस कर देंगे प्लस 1 नमबर यहाँ पर लेना है और यहाँ पर जो हर है हर मैं से अंस को गटा देंगे और अंस की जगर लिख देंगे जैसे मैं आपको बता हूँ यहाँ पर 5 मैं से 4 गटाएंगे कितना बचेगा? 1 अगला स्टेप कर रहेगा? हर मैं से अंस को गटाना है 4 मैं से 3 जाएगा 1 और हर हमारा as it is रहेगा तो हमारा अंसर आगा है 1, 1 by 4 हम अगला एग्जाम्पल देखते हैं अज़ी आपको समझ में आएगा अगला एग्जाम्पल लेते हैं 4 माइनस 1, 2 by 3 यहाँ पर बन है plus 1 करेंगे 2 हो जाएगा 4 मैं से 2 टाएंगे 2 3 मैं से 2 गटाएंगे बन 3 as it is रहेगा इसका अंसर यहाज आएगा यहाँ पर माइनस करते है यहाँ पर बन है plus 1 करके 2 हो जाता है 4 मैं से 2 गटाएंगे 2 बचएगा यहां पर एक एक्जाम्पल और लेते हैं आपको और अच्छी समझ में आएगा कि एक्जाम्पल लेते हैं 99 माइनस 92 5 बाइ 7 यहां पर 92 है माइनस कितना करना है प्लस 1 93 तो 99 में से 93 जाएगा कितना बचेगा 6 सेवन में से 5 जाएगा कितना बचेगा 2 2 बाइ 7 6 2 बाइ 7 यह इसका अंसर आ गया कि बहुत आसान मेथड है मिक्स प्रेक्शन को गटाने के लिए एक एक्जाम्पल और देख लेते हैं हम लोग यहां पर 237 200 5 बाइ 11 अब यहां पर 200 है तो हमें माइनस कितना करना है 201 201 माइनस करेंगे 201 माइनस करेंगे तो कितना आएगा 36 11 मैं से 5 गटाएंगे कितना बचेगा 6 बट्टे 11 यह इसका अंसर तो यह रही हमारी ट्रिक मिक्स फ्रेक्शन को जल्द से जल्द गटाने के और सॉलूशन बाने के थेंक्यू